Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel, changing the way of thinking. Today we are discussing about agriculture current affairs which are most useful for upcoming agricultural competitive exams. Friends, आज हम बात करेंगे 23 नवंबर 2020 के इम्पोर्टेंट agriculture current affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाले हैं, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। उससे पहले एक इन्फॉर्मेशन, अगर आपने अभी तक हमको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं किया है तो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको latest agriculture current affair dose, PDF notes और इम्पोर्टेंट वीडियोस के लिंक अवेलेबल होते रहते हैं। आज के सेशन में बात करेंगे three most important agriculture current affairs जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं, जिसमें पहली हेडलाइन है Chhattisgarh is planning to give farming status to fisheries CM Bhupesh Baghel. तो यहाँ पर छत्तीसगढ़ राज्य के सीएम मिस्टर भूपेश बघेल जी ने बोला है कि छत्तीसगढ़ प्लान कर रहा है इस बार फिशरी सेक्टर में फार्मिंग स्टेटस प्रोवाइड करने के लिए अपने राज्य में। तो जानेंगे यहाँ पर क्या प्लानिंग है और छत्तीसगढ़ को यहाँ पर एक तरह से बोल सकते हो मछली पालन में एक बहुत अच्छा दर्जा देने के लिए छत्तीसगढ़ यहाँ पर सोच रहा है। तो यहाँ पर जानेंगे क्या क्या प्लानिंग है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की और यहाँ पर फिशरी सेक्टर से और फिश प्रोडक्शन से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे, चाहे वो आपके स्टेट वाइज कौन टॉप प्रोड्यूसर है फिश का, या फिर कंट्री वाइज यहाँ पर टॉप फिश प्रोडक्शन कौन करता है, उसके साथ फिश से रिलेटेड जितनी भी स्कीम होंगी वो भी हम आने वाली स्लाइड में डिस्कस करेंगे, इसीलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। Second important current affair, India has emerge as a net exporter of agri machinery EEPC India. तो ईईपीसी क्या है पहले ये जान लेते हैं। तो इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल ने यहाँ पर एक रिपोर्ट जारी की है, उसमें यहाँ पर बोला गया है India has emerge as a net exporter of agri machinery. तो भारत यहाँ पर उभरा है और पहली बार ऐसा हुआ है कि एग्रीकल्चर मशीनरी में नेट एक्सपोर्टर बन गया है भारत। तो यहाँ पर नेट एक्सपोर्टर का मतलब क्या है, जिस कंट्री का जो एक्सपोर्ट है अगर वो इंपोर्ट से ज़्यादा होता है, मतलब कोई कंट्री अगर एक्सपोर्ट कर रही है और इंपोर्ट से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रही है तो वो कहलाता है नेट एक्सपोर्टर। तो इस बार इंडिया यहाँ पर उभरा है as a net exporter of agricultural machinery. तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में और ये भी जानेंगे कितना एक्सपोर्ट हुआ है एग्रीकल्चर रिलेटेड मशीनरी से इंडिया को। सारी इन्फॉर्मेशन आने वाली स्लाइड में। आज का लास्ट और important current affair C F I, sorry C I F T, इसका मतलब है central institute of fisheries technology, has sign MOU with Kochi based Yesen sustain company for collaborative research. तो यहाँ पर बात हो रही है कि सी I F T ने एमओयू साइन किया है, एक कोची बेस्ड एक कंपनी है जिसका नाम है येसेन सस्टेन कंपनी। तो जानेंगे ये एमओयू क्यों साइन हुआ है, इसका क्या उद्देश्य है, और हम ये भी जानेंगे कि सी I F T कहाँ पर है, कब इस्टेब्लिश हुआ, उसके डायरेक्टर कौन है, सारी इन्फॉर्मेशन लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले बात करेंगे तो छत्तीसगढ़ राज्य यहाँ पर प्लानिंग कर रहा है फार्मिंग स्टेटस देने की फिशरी सेक्टर में छत्तीसगढ़ राज्य में। तो ये स्टेटमेंट आया है सीएम भूपेश बघेल जी का। डिटेल ले लेते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे तो Chhattisgarh chief minister Bhupesh Baghel has said that government will take initiative towards providing farming status to pisciculture. तो पीसीकल्चर मतलब मत्स्य पालन, मछली पालन। तो यहाँ पर बात हो रही है कि मछली पालन को बढ़ावा देने के लिए और राज्य में एक तरह से बोल सकते हो एक अच्छा दर्जा देने के लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट यहाँ पर प्लान कर रही है, कुछ ऐसे इनिशिएटिव लेके आ रही है जो कि राज्य को एक अव्वल दर्जे का राज्य बनाएगा फिशरी सेक्टर में। ये यहाँ पे बात की जा रही है। आगे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर addressing a conference to mark world fishery day, जैसा कि आपको बताया 21 नवंबर को वर्ल्ड फिशरी डे सेलिब्रेट किया गया, तो उसी के दौरान कॉन्फ्रेंस में वर्ल्ड फिशरी डे को चिन्हित करते हुए बघेल जी ने यहाँ पर बोला है कि fishing community to focus on scientific method and better management to sale of produce to improve their economic condition. तो यहाँ पर बात हो रही है कि जितने भी मछली पालन से रिलेटेड लोग हैं, कम्युनिटी है, उनसे उन्होंने बोला है कि आप फोकस करो साइंटिफिक मेथड्स पे और उसके बेटर मैनेजमेंट पे, ताकि आप अपने प्रोड्यूस को अच्छे से सेल कर पाओ और आपको अपनी इकोनॉमिक कंडीशन सुधारने का मौका मिल सके, आपको अच्छा रिटर्न मिल सके। इसीलिए आपको साइंटिफिक मेथड्स और बेटर मैनेजमेंट पे काम करना होगा। उसके लिए छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ही आपका सपोर्ट करेगी और आगे आपके लिए ऐसे प्लान लाएगी, चाहे वो लोन हो, लोन में छूट देना हो या फिर जो बिजली का बिल है उसमें छूट देना हो, ऐसे जो इनिशिएटिव हैं वो यहाँ पर छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट लेती रहेगी। ये यहाँ पर सीएम भूपेश बघेल जी ने बोला है। आगे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर यह भी बोला गया है the state government will take initiative to give status of farming to fisheries, directive have been issue to the official to make a plan this regard. तो यहाँ पर बोल सकते हो कि प्रपोजल एक तरह का तैयार हो गया है, प्लान यहाँ पर ऑफिशियली इश्यू कर दिया गया है और यहाँ पर उद्देश्य वही है कि जो गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ है वो अब इनिशिएटिव लेगी इस रिगार्ड में, मतलब फिशरी सेक्टर के रिगार्ड में, और फिशरी सेक्टर या बोल सकते हो मछली पालन के स्टेटस को यहाँ पर सुधारने की बात की जा रही है और बेटर करने की बात की जा रही है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट में। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो like agriculture initiative of providing interest free loan, तो यहाँ पर इंटरेस्ट फ्री लोन प्रोवाइड किया जाएगा आने वाले समय में, खासकर फिशरी सेक्टर के लिए और उससे रिलेटेड कम्युनिटीज़ के लिए। तो यहाँ पर बात हो रही है ये जो लोन है वो कोऑपरेटिव बैंक के माध्यम से फिशरी सेक्टर तक पहुंचा जाएंगे, या बोल सकते हो जो फिशरी सेक्टर से रिलेटेड लोग हैं, कम्युनिटी है, वहाँ तक पहुंचा जाएंगे। उसके साथ रीबेट इन इलेक्ट्रिसिटी रेट, और यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी रेट में भी छूट दी जाएगी। रीबेट का यहाँ पर मतलब होता है छूट देना, ठीक है। किसको दी जाएगी? जितने भी निषाद, केवट और धीमर कम्युनिटीज़ हैं जो मोस्टली इंगेज रहती हैं फिशिंग में, उसके कल्चर में, ठीक है। तो ये यहाँ पर बोला गया है इस रिपोर्ट में, इस स्टेटमेंट में।
आगे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर बोला है कि this will not only improve their economic condition, तो इसका मतलब है कि ये जो प्लानिंग है ये केवल और केवल इकोनॉमिक कंडीशन को ही नहीं सुधारेगी, बल्कि उसके साथ साथ Chhattisgarh will also emerge as the top state in the country in terms of fish production. तो यहाँ पर बात हो रही है कि मछली उत्पादन के मामले में भी देश में शीर्ष राज्य के रूप में छत्तीसगढ़ राज्य उभरेगा इस प्लान को लाने से, ये सीएम ने यहाँ पर बोला है। यहाँ पर अगर आप बात करेंगे कुछ फैक्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है फिशरी सेक्टर से, तो यहाँ पर है Tamil Nadu grab the first position with 7.75 lakh ton of landing overtaking Gujarat. तो यहाँ पर तमिलनाडु एक ऐसा स्टेट बन गया है जो नंबर वन पर है फिश प्रोडक्शन के मामले में, जो कि 7.75 लाख टन यहाँ पर फिश प्रोडक्शन हुआ है। ये डेटा है 2019 का, ये आपको याद रखना है। सेकंड पोजीशन पे जो कि हमेशा फर्स्ट पोजीशन पर रहता था वो यहाँ पर अब गुजरात आ गया है। अगर थर्ड पोजीशन की बात करेंगे तो वो यहाँ पर है केरला। इतना आपको याद रखना है। ये डेटा है 2019 का, फिशरी इंस्टीट्यूट बोल सकते हो या फिर फिशरी रिसर्च का ये डेटा यहाँ से लिया गया है। अगर हम आगे बात कर लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हो गया अपने इंडिया में। अगर कंट्री में बात करेंगे तो चाइना जो है वो सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है फिश का, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। China is the right answer, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अब फिश से रिलेटेड जितनी भी स्कीम है उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो अभी हाल ही में एक स्कीम लॉन्च की है P M M S Y, Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. इसको 10 सितंबर 2020 को लॉन्च किया गया बिहार में। जैसा कि आपको पता है चुनाव के टाइम पे, चुनाव से पहले इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। इस स्कीम के लिए जो आउटले रखा गया है वो है 20,050 करोड़, ठीक है, 20,050 करोड़ रुपए यहाँ पर बजट एलोकेट किया गया है ताकि फिश प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। ये यहाँ पर उद्देश्य है। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको current affairs समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो वीडियो को अभी लाइक करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक्स का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और इसको सभी ग्रुप्स में शेयर करना। और यहाँ पर एक और चीज़ है जो कि फिशरी सेक्टर से रिलेटेड है, वो भी थोड़ा सा जान लेते हैं। तो आपका सी एम एफ आर आई जिसको बोलते हैं central marine fishery research institute, जो कि आपका केरला में स्थित है, ठीक है, केरला कोची में स्थित है, आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाता है। ये फाउंड हुआ था 1947 में और इसके जो प्रेजेंट में डायरेक्टर हैं वो हैं मिस्टर या बोल सकते हो डॉक्टर ए गोपाला कृष्णन, ठीक है। ये यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है कि mister A Gopalakrishnan is the present director of C M F R I, ठीक है। और एक और जो बनता है वो है I C A R directorate of cold water fishery research cold water fishery research जो कि आपका उत्तराखंड में, उत्तराखंड के भीमताल में स्थित है, ठीक है। आईसीएआर का मैं रिपीट कर देता हूँ, directorate of cold water fishery research कहाँ पर है? भीमताल उत्तराखंड में। इतना आपको याद रखना है इस पहले current affairs से। आगे चलते हैं, आज का important second current affair, India has emerge as a net exporter of agri machinery. ये ईईपीसी मतलब इंजीनियरिंग, सॉरी इंजीनियरिंग, यहाँ पर अगर हम बात करेंगे एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, इसको बोलते हैं ईईपीसी। तो इसकी रिपोर्ट में यहाँ पर ये बोला गया है कि इंडिया एज ए इमर्ज यहाँ पर नेट एक्सपोर्टर बन चुका है, ठीक है, एग्री मशीनरी का। जान लेते हैं इसके बारे में। तो सबसे पहले बात करेंगे तो India has emerge as a net exporter of agri machinery and shipping equipment to some of the advance country. तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि एग्री मशीनरी और शिपिंग इक्विपमेंट के मामले में India has emerge as a net exporter. तो यहाँ पर एक तरह का उभरता हुआ नेट एक्सपोर्टर बन गया है एग्री मशीनरी में भारत, और उसके साथ साथ शिपिंग इक्विपमेंट में, जो कि एडवांस कंट्री को किए हैं। जैसे बात करेंगे यूएस को, जर्मनी को, यूके एंड इटली, ये कुछ ऐसे प्रमुख देश हैं, एडवांस देश हैं जहां पर ये एक्सपोर्ट किया गया है ज़्यादा अमाउंट में। और यहाँ पर ये बोला गया है ईईपीसी के द्वारा। तो यहाँ पर एक मीटिंग हुई थी मंडे को, मतलब आज के दिन एक वर्चुअल मीटिंग हुई जो कि हुई थी on farm digitisation and mechanisation पे, जो कि नाम था उसका फार्म मैक 2020। तो इस मीटिंग में, इस वर्चुअल मीटिंग में ये सारी चीज़ें आई थी जो कि इंडिया के लिहाज से, इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और बोल सकते हो खुशी देने वाली हैं। यहाँ पे बात करेंगे तो इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल को ईईपीसी के नाम से जाने जाना जाता है। उसके जो वाइस चेयरमैन हैं अरुण गरोडिया, ठीक है, अरुण गरोडिया जी ने यहाँ पर बोला है कि tractor are the largest component of the agri machinery export from the country accounting of 66% of the shipment. तो टोटल जो शिपमेंट हुआ है उसमें 66 परसेंट 66% जो अकाउंट है वो केवल और केवल ट्रैक्टर का है। मतलब है कि 100% में जितना भी आपका एक्सपोर्ट हुआ है, शिपमेंट हुई है, उसमें 66% ट्रैक्टर का हिस्सेदारी है, ये यहाँ पर बोला गया है। तो एक तरह से बोल सकते हो कि ट्रैक्टर के लिहाज से यहाँ पर काफ़ी अच्छा यहाँ पर बोल सकते हो ये सिनेरियो है। अगर हम बात करेंगे एग्री एक्सपोर्ट की, एग्री मशीनरी एक्सपोर्ट की, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर एक्सपोर्ट हुए हैं अदर कंट्रीज़ को, जैसे यूके, यूएस, जर्मनी, इटली जैसे देशों में। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो इंडिया का जो एक्सपोर्ट रहा है एग्रीकल्चरल मशीनरी का ड्यूरिंग 2019-20, 2019-20 में वो रहा है 1024.58 मिलियन यूएस डॉलर, जो कि एक तरह का पॉजिटिव ट्रेड बैलेंस है 708.3 मिलियन यूएस डॉलर का। ये यहाँ पर ईईपीसी ने अपने स्टेटमेंट में बोला है और यहाँ पर क्यूट किया है ministry of state for agriculture and farmer welfare Parshottam Rupala ji को। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो जो प्रोजेक्टेड है, जो ग्लोबल एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट मार्केट इस बार प्रोजेक्टेड किया गया है 2025 तक, वो किया गया है 279.5 बिलियन यूएस डॉलर, जो कि 2025 के लिए टारगेट सेट किया गया है, जिसमें जो ग्रो करेगा वो करेगा एट सी ए जी आर 6.5, मतलब एक कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट जो कि 6.5% के अकॉर्डिंग यहाँ पर ग्रोथ रेट रहेगी 2018 से 2025 तक, ये यहाँ पर बोला गया है। और उसके साथ जो प्रोजेक्टेड टारगेट है वो है 279.5 बिलियन यूएस डॉलर 2025। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। अब यहाँ पर बात करेंगे तो यहाँ पर एक चीज़ और देखनी है कि जितना भी ओवरऑल जो, जो आपका एक्सपोर्ट हुआ है एग्रीकल्चरल मशीनरी का, उसमें से 782.93 मिलियन यूएस डॉलर जो है वो आपका एक्सपोर्ट हुआ है UK, North America, Eastern Europe, EU, Africa, Asian country, sorry ASEAN country और आपकी सार्क कंट्री ड्यूरिंग 2019-20। तो इन देशों में, इन रिलेटेड कंट्रीज़ में लगभग 76.41% यहाँ पर एक्सपोर्ट हुआ है इस ओवरऑल एक्सपोर्ट का। मतलब है कि जो 100% एक्सपोर्ट हुआ है उसमें से 76.41% जो एक्सपोर्ट हुआ है वो इन देशों को हुआ है, इनसे रिलेटेड देशों को हुआ है, ये यहाँ पर बोला गया है। इतना आपको याद रखना है इस इंपॉर्टेंट current affairs से। अब यहाँ पर ई ई पी सी की बात कर लेते हैं, तो इतना सा आपको याद रखना है कि ये 1955 में, ठीक है, 1955 में आपका स्थापित हुआ था, ये आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है। बाकी मैंने आपको बता दिया नेट एक्सपोर्टर क्या होता है। नेट एक्सपोर्टर का मतलब है कि इंडिया से या किसी भी कंट्री से जो एक्सपोर्ट हो रहा है वो आपका इंपोर्ट से अगर ज़्यादा है तो वो नेट एक्सपोर्टर कहलाता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, मतलब इंपोर्ट कम हुआ लेकिन एक्सपोर्ट ज़्यादा हुआ उसके कंपेयर में, तो वो नेट एक्सपोर्टर कहलाता है, इतना आपको याद रखना है। ठीक है, उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको current affairs समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। और आज का लास्ट और important current affair, C I F T has sign M O U with Kochi based Yes and Sustain company for collaborative research. तो यहाँ पर ये एम ओ यू साइन हुआ है central institute of fishery technology C I F T में और कोची बेस्ड येसन सस्टेन कंपनी में, जो कि कोलैबोरेटिव रिसर्च करेगी किस पर, on decarbonising the fishing industry. तो ये क्या करेगी, फिशिंग इंडस्ट्री में डीकार्बोनाइजिंग पे वर्क करेगी। मतलब है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड का जो एमिशन है उसको रिड्यूस करने की कोशिश करेगी, ये यहाँ पर बात की जा रही है, जो कि इंट्रोड्यूस करेगी अब इस बार क्लीन एंड सस्टेनेबल टेक्नोलॉजीज और सॉल्यूशन। तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में। तो ये जो कोलैबोरेटिव रिसर्च है ये वर्क करेगी developing hybrid propulsion system for fishing vessel and sustainable cold chain solution. तो यहाँ पर बोल सकते हो कि डीकार्बोनाइजेशन ऑफ फिशिंग इंडस्ट्री के साथ साथ कोल्ड चेन सॉल्यूशन पे भी ये काम करेगी, ये यहाँ पर बोला गया है। और इनका जो बोल सकते हो प्रपोज प्रोजेक्ट है जो कि इस बार ब्रांड रहेगा, वो ब्रांड किस नाम से रहेगा, net to plate and harbour to plate, ठीक है। ये इनका इस बार ब्रांड रहने वाला है, net to plate and harbour to plate. ये हो गया। हार्बर मतलब वही बंदरगाह होता है जहाँ पर जो आपके जहाज होते हैं पानी वाले वो स्थित रहते हैं, खड़े रहते हैं, वहाँ की बात हो रही है। यहाँ पर जो एमओयू के, अ, बोल सकते हो जो एमओयू साइन हुआ है वो हुआ है आपके येस एंड सस्टेन कंपनी के सीईओ जॉर्ज मैथ्यू और director in charge of CIFT Central Institute of Fishery Technology M M Prasad के साइन यहाँ पर हुए हैं इस एमओयू में, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग में, ये आपको याद रखना है। और यहाँ पर इसका जो उद्देश्य है इस कंपनी का वो है to provide unique clean tech and sustainable product and solution, ठीक है। यहाँ पर ये वर्क, वर्क करती है और ये क्लाइमेट चेंज जो हो रहा है उसके मतलब बोल सकते हो उसके सपोर्ट में है कि क्लाइमेट चेंज ना हो, ठीक है, क्लाइमेट को बैलेंस किया जाए और इकोसिस्टम को अच्छा बना के रखा जाए, जिसके लिए ये कंपनी वर्क करती है। अब यहाँ पर बात आती है तो Central Institute of Fishery Technology CIFT setup हुई थी 1957 में, ठीक है। इसके जो डायरेक्टर हैं वो भी जान लेते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन आ जाता है। ये जो आपका CIFT है ये आपका बोल सकते हो कोची केरला बेस्ड ये इंस्टीट्यूट है, टेक्नोलॉजी है। और यहाँ पर 1957 जैसा कि मैंने आपको बताया ये स्टेब्लिश हुआ था। इसके जो डायरेक्टर है यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है तो मिस्टर सी एन रविशंकर, ठीक है, mister C N Ravishankar is the present director of CIFT Central Institute of Fishery Technology. इतना आपको पता रखना है इस इंपॉर्टेंट current अफेयर के बारे में। उम्मीद करते हैं यहाँ तक आपको current affairs समझ में आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करो। आज की वीडियो का टारगेट है केवल और केवल 300 लाइक का। अब पर बात करेंगे आज के प्यारे से क्वेश्चन की तरफ, लेकिन उससे पहले बात करेंगे आज के सॉरी पिछले वीडियो में पूछे गए क्वेश्चन के आंसर के बारे में। क्वेश्चन था largest producer of barley in the world is, तो यहाँ पर पूछी जा रही थी कि बार्ले का सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाला देश कौन सा है विश्व में, तो आंसर है रशिया, ठीक है। तो रशिया सबसे ज़्यादा यहाँ पर बोल सकते हो बार्ले उत्पाद करता है, उत्पादन करता है। अब यहाँ पर आज का जो क्वेश्चन है वो आपके लिए बहुत प्यारा सा क्वेश्चन आया है कि who is the father of pink revolution in India. तो आपको बताना है कि भारत में पिंक रिवॉल्यूशन के जो जनक हैं, जो पिता हैं, वो कौन माने जाते हैं। इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है। उम्मीद करते हैं आपको आंसर आता होगा, तो जल्दी से टाइप कीजिए आंसर और भेज दीजिए हमारे चैनल पर। हम आपके वैल्यूएबल कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करते हैं सेशन पसंद आया होगा, हेल्पफुल लगा होगा। इसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।